दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में और एक नई वीडियो में। आज हम आपको नाग देवता बाबा Surgal Dev जी की पावन कथा सुनाने जा रहे हैं और जिसे सुनने से नागदोष खत्म हो जाता है और नाग देवता बाबा Surgal Dev जी की असीम कृपा होती है। तो मित्रों, नाग देवता बाबा Surgal Dev जी, जिन्हें जम्मू कश्मीर और हिमाचल में पूजा जाता है, और नाग देवता बाबा Surgal Dev जी राजा बासक और माता नावला की संतान है। राजा बासक जी के 11 रानियां थी, 14 पुत्र थे और 84 पोतरे थे, जिनमें से नाग देवता Surgal Dev जी सबसे छोटे थे और माता नावला के कोई संतान नहीं थी, तो उन्होंने भगवान शिव की आराधना की और बड़ी ही कठोर तपस्या की। कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें दर्शन दिए और वरदान स्वरूप उन्हें पुत्र रत्न की का वरदान दिया और कहा कि आपके घर में एक अद्भुत शक्ति जन्म लेगी, जिन्हें पूरा संसार पूजेगा और उन्हें अधिक मान्यता प्राप्त होगी। नाग देवता बाबा Surgal Dev जी का जन्म हुआ, खुशियां बांटी गई और नाग देवता बाबा Surgal Dev जी बड़े ही सुंदर और अद्भुत नाग देवता थे और नाग देवता बाबा Surgal Dev जी सबके प्रिय थे, लाडले थे। एक समय राजा बास्क ने अपने सभी पुत्रों को इकट्ठा किया और कहा कि इस धरती का जो राज है वो मेरा है और मैं अपने पुत्रों में बांटना चाहता हूँ। उनकी योग्यता अनुसार मैं आप सबको राज्य दूंगा। और उन्होंने कहा कि इस जम्मू कश्मीर में जल की व्यवस्था करो। तो नाग देवता भैड़ जी ने जो जम्मू वाली तवी है वो लाकर आए और मानसर नाग देवता ने मानसर में एक सरोवर बनाया, सरूईसर में सरूई नाग देवता ने सरोवर बनाया, काई ने चनाब नदी जो है वो लाई। इस तरह से सभी नागों ने नदियां और झीलें बनाई, जिन्हें आज हम लोग पूजते हैं, उन झीलों में दर्शन करने जाते हैं। इस प्रकार से ये झीलें उत्पन्न हुई और जम्मू कश्मीर में नदियां बनी। उनमें से एक नाग देवता जो बाबा सुरगल थे वो सबके प्रिय थे। और जिस तरह जम्मू में, अ, बाबा भैड़ देवता ने जो तवी लाई थी तो उन्हें जम्मू का राज दे दिया गया और मानसर में मानसर नाग देवता जी को वो स्थान दिया गया। इस तरह इन सभी नागों को स्थान प्राप्त हुए और सुरगल देवता को एक ऐसा वरदान मिला कि वह कहीं भी जाकर रह सकते हैं, कहीं भी जाकर उनकी हर जगह में उनका वास होगा। वह अपनी मर्जी अनुसार किसी भी जगह जा सकते हैं और अपनी बर्मी निकाल सकते हैं। और इस प्रकार नाग देवता बाबा सुरगल का जो अधिपत्य है वो हर जगह हुआ और कहीं भी बाबा सुरगल प्रकट हो जाते हैं। और उनके दो रूप हैं, जब वो क्रोधित रूप में होते हैं तो उनका जो रंग है वो काले रूप में भी दर्शन देते हैं और जब वो बड़े खुश होते हैं तो उनका मिट्टी के रंग में दर्शन होते हैं। आज भी इन आंखों से हम नाग देवता के दर्शन करते हैं। और बाबा दुधिया जी और सुरगल जी, इन दोनों की जोड़ी है। जहाँ पर नाग देवता दुधिया जी होंगे वहाँ पर बाबा सुरगल जी भी आ जाते हैं। और बाबा सुरगल और दुधिया की बड़ी अधिक जगह एक साथ देखने को मिलती हैं। और नाग देवता सुरगल जो है वो इतनी कृपा करते हैं अपने भक्तों पर, जो नाग देवता को दलसी चढ़ाता है, दलसी उन्हें देता है और दलसी में शुद्ध जल, गंगा जल डालकर, गुड़ डालकर, मेवे डालकर, दूध और उसमें मेवे और तुलसी पत्ता डालकर जो बड़ी ही अच्छी दलसी तैयार करता है और बाम्बी में डालता है, नाग देवता सुरगल उसके ऊपर बड़े खुश होते हैं और उसे वरदान देते हैं। धन धान्य पुत्र आदि संपदा जो नाग देवता अपने भक्तों को प्रदान करते हैं। और अगर कोई नाग देवता का दोष करे, नाग देवता की बर्मी को तोड़े या नाग हत्या करे तो नाग देवता सुरगल क्रोधित होते हैं और अपना कोप भी देते हैं, और जिससे बड़ी ही भयंकर त्रासदी से जूझना पड़ता है, बड़े कष्टों का सामना करना पड़ता है। और जब कोई नाग देवता की सेवा शुरू कर दे, चांदी के नाग बनाकर उनकी सेवा अर्चना की जाती है और जब नाग देवता खुश हो जाएं तो वहां पर माता लक्ष्मी की असीम कृपा होती है। नाग देवता बाबा सुरगल देव जी बड़े ही भोले भाले देवता हैं, वो जल्दी खुश हो जाते हैं और क्रोधित भी बड़े जल्दी होते हैं, क्योंकि जो नाग देवता बासुकी हैं उन्होंने समुद्र मंथन के समय जो मेरू पर्वत था उसकी जो रस्सी बनाई गई थी वो बासुकी की बनाई दी बनाई गई थी, इसलिए बासुकी नाग देवता को इस धरती का जो राज दिया गया। और आज भी हम अगर कोई मकान, कोई नया निर्माण करते हैं तो सबसे पहले हम जमीन में बासक दबाते हैं और बासुकी नाग को हम कुछ चीज़ें अर्पित करते हैं, उसके पश्चात ही हम भवन का निर्माण करते हैं। अगर हम ऐसा ना करें तो उस मकान में बड़े दोष उत्पन्न होते हैं, क्लेश उत्पन्न होते हैं। इसलिए कोई भी नवीन कार्य करने से पहले नाग देवता का हिस्सा जरूर निकालना चाहिए।
और जिस स्थान पर नाग देवता का हिस्सा निकलता हो, वहां पर हर प्रकार से खुशियां और खुशियों की वर्षा होती है। और नाग देवता बाबा Surgal Dev जी बाबा कालीवीर देव कालीवीर जी के भी प्रिय हैं। जहां पर बाबा कालीवीर जी का स्थान होगा, वहां पर बाबा Surgal Dev जी भी आते हैं। तो इसलिए बाबा Surgal Dev जी की का नाम सिमरन करना चाहिए, उनके नाम की दलसी चढ़ानी चाहिए और नाग देवता चांदी के नाग देवता बनाकर उसकी पूजा अर्चना करनी चाहिए और नाग देवता के स्थान पर उन्हें चढ़ा देना चाहिए। और जिस घर में चांदी के नाग बनाकर उनकी पूजा अर्चना की जाती है, वहां पर माता लक्ष्मी प्रकट होती है और उस घर में लक्ष्मी कभी भी खत्म नहीं होती है। श्रद्धा अनुसार नाग देवता की पूजन करने से कुंडली में ग्रहों की जो खराब स्थिति हो, वो भी शुभ स्थिति में बदल जाती है। इसलिए बाबा Surgal Dev जी की असीम कृपा प्राप्त करने के लिए नाग देवता जी को अवश्य खुश करें। जय नाग देवता, बाबा Surgal Dev सब पर कृपा करें, मेरी यही प्रार्थना।